अस्सलाम आज हम पढ़ेंगे असली इंसानी जेवर के बारे में। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, ये आपके लिए बहुत ख़ास वीडियो होने वाली है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करना। तो आइए हम पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक लड़की ने ये पूछा अपनी अम्मा जान से, आप जेवर की करें तारीफ़ मुझ इंसान से, कौन से जेवर हैं अच्छे ये बता दीजिए मुझे, और बदजेब हैं वो भी बता दीजिए मुझे, ताकि अच्छे और बुरे में मुझको भी हो इम्तियाज़, और मुझ पर आपकी बरकत से खुल जाए ये राज। यूँ कहा माँ ने मोहब्बत से कि ए बेटी मेरी, गोशे दिल से बात सुन लो जेवरों की तुम ज़री। सीम व ज़र के जेवरों के को लोग कहते हैं भला, पर ना मेरी जान होना तुम कभी इन पर फ़िदा। सोने चांदी की चमक बस देखने की बात है, चार दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात है। तुमको लाजिम है करो मरगूब ऐसे जेवरात, दीन व दुनिया की भलाई जिससे ए जान आए हाथ। सर पर झूमर अकल का रखना तुम ए बेटी मुदाम, चलते हैं जिसके ज़रिए से ही सब इंसान के काम। बालियाँ हो कान में ए जान गो, गोश होश की, और नसीहत लाख तेरी झुमकों में हो भरी। और आवेज़ नशाया हो कि दिल आवेज़ हो, गैर करें उन पर अमल तेरी नसीबें तेज़ हों। कान के पत्ते दिया करते हैं कानों को अज़ाब, कान में रखो नसीहत दें जो और राके किताब। और जेवर गैर गिले के कुछ तुझ पर दरकार हों, नेकियाँ प्यारी मेरी तेरे गले का हार हों। क़ुव्वत बाजू का हासिल तुझको बाजू बंद हो, कामयाबी से सदा तू खुर्रम व खुसंद हो। है जो सब बाजू के जेवर सब के सब बेकार हैं, हिम्मतें बाजू की ए बेटी तेरी दरकार हैं। हाथ के हाथ के जेवर से प्यारी दर, दस्तकारी खूब है, दस्तकारी वो हुनर है सब जो मरगूब है। क्या करोगी ए मेरी जान जेवर खलखाल को, फेंक दे फेंक देना चाहिए बेटी बस इस जंजाल को। सबसे अच्छा पाँव का जेवर ये है लोरे बसर, तुम रहो साबित कदम हर वक्त राह नेक पर। सीम व ज़र के पाँव में जेवर न हो तो डर नहीं, रास्ते से पाँव फिसले गिर न मेरी जान कहीं।